नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 1 दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में कमेंट नहीं किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप हिमाचल प्रदेश के किस डिस्ट्रिक्ट से इस वीडियो को देख रहे हैं। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो आज शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है, हिमाचल में भीषण सड़क हादसा, खाई में गिरा वाहन, तीन लोगों ने मौके पर ही तोड़ा दम। तो हादसे में पिकअप में चालक समेत तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। हादसे के कारण अभी कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है, पुलिस जो है छानबीन में जुटी है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, सिरमौर जिले से न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपके सामने, जेबटी भर्ती मामला, हिमाचल हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनाव चुनौती देगी सरकार। तो शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह ठाकुर ने बताया कि सरकार ने हिमाचल हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती चुनौती देने का फैसला लिया है। जेबटी प्रशिक्षुओं को उनका हक दिलाने के लिए हर प्रयास जो है किया जाएगा। तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट से जेबटी भर्ती में बीएड डिग्री धारकों को भी पात्र बनाने को लेकर आए फैसले को राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी। शिक्षा विभाग के ओर से जो है सुप्रीम कोर्ट में एसएलपी दायर की जाएगी। अगली न्यूज़ आपके सामने, सीएम जयराम बोले, किसानों को खाद्य प्रसंस्करण में प्रशिक्षित और नई तकनीक अपनाने के लिए प्रेरित करें विश्वविद्यालय। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने सुझाव दिया कि विश्वविद्यालय अधिक से अधिक कृषकों को खाद्य प्रसंस्करण में प्रशिक्षित करें और नई तकनीक अपनाने के लिए प्रेरित करें ताकि उन्हें अपने उत्पाद के अच्छे मूल्य प्राप्त हों। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने डॉक्टर वाई एस परमार बागवानी एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी के सैंतीसवें स्थापना दिवस के अवसर पर अपने संबोधन में कहा कि हिमाचल प्रदेश ने बागवानी क्षेत्र में आशातीत प्रगति की है और यह क्षेत्र कृषि व्यवस्था, अर्थव्यवस्था को प्रोत्साहन करने में महत्वपूर्ण घटकर घटक जो है बनकर उभरा है। अगली न्यूज़ आपके सामने, महंगाई की मार एक सौ एक रुपये महंगा हुआ व्यावसायिक गैस सिलेंडर चुकाने होंगे दो हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये। तो हिमाचल प्रदेश में लगातार दूसरे महीने व्यावसायिक गैस सिलेंडर के दाम में बड़ी बढ़ोतरी हो गई है। दिसंबर में सिलेंडर एक सौ एक रुपये महंगा हो गया है। इस माह व्यावसायिक उपभोक्ताओं को दो हज़ार दो सौ तिहत्तर रुपये चुकाने होंगे। नवंबर में दो सौ सतासठ रुपये दाम बढ़े थे। अगली न्यूज़ आपके सामने, सीएम जयराम ठाकुर दो हज़ार पचानवे करोड़ की एडीबी परियोजना को केंद्र की सैद्धांतिक मंजूरी। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने कहा कि इस परियोजना का उद्देश्य राज्य में नए पर्यटन स्थलों को विकसित करने के अतिरिक्त मौजूदा पर्यटन स्थलों का रख रखाव सुधारीकरण और सांस्कृतिक धरोहर का संरक्षण करना है। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बुधवार को कहा कि प्रदेश सरकार राज्य के लिए एशियन विकास बैंक की दो हज़ार पचानवे करोड़ रुपए की अधोसंरचना विकास परियोजना के लिए सैद्धांतिक रूप से स्वीकृति लेने में सफल रही है। अगली न्यूज़ आपके सामने, टशीगंग दुनिया के सबसे ऊँचे पोलिंग बूथ में से में जो है सौ फ़ीसदी कोरोना वैक्सीन। तो स्पीति मुख्यालय काजा से टशीगंग करीब 30 किलोमीटर दूर चीन बॉर्डर की तरफ़ स्थित है। कोविड वैक्सीनेशन के लिए अर्थव्यवस्था विभाग ने घर घर दस्तक देकर लोगों को वैक्सीन लगाने की मुहिम शुरू कर दी है। इस अभियान के दौरान पिछले दिनों टाशीगंग में रह रहे सभी वयस्क लोगों को कोरोना की दूसरी डोज का लक्ष्य पूरा हो चुका है। अगली न्यूज़ आपके सामने, नाराज़गी पुलिस कांस्टेबलों ने रपट डालकर फिर छोड़ा मैस का खाना, सोशल मीडिया पर छेड़ी जंग। तो दावा किया जा रहा है कि अगर सरकार मांग नहीं मानती है तो अब जवानों के परिजन ही बड़ा आंदोलन करने को मजबूर हो जाएँगे। उधर सरकार ने रविवार को मुख्यमंत्री आवास घेरे जाने पर बैठक का ऐलान तो किया, लेकिन अब तक बैठक नहीं हो सकी है। अगली न्यूज़ आपके सामने, मनाली के दुर्गा माता मंदिर से दान पात्र उड़ा ले गए चोर, सीसीटीवी फुटेज से लगेगा छात्रों का पता। तो मना, मनाली के माल रोड स्थित दुर्गा माता मंदिर में चोरी की वारदात हुई है। चोर मंदिर का दान पत्र लेकर जो है फरार हो गए। इसके साथ ही मंदिर का कुछ और सामान भी चोरी हुआ बताया जा रहा है। अगली न्यूज़ आपके सामने, दो घंटे में दबोचा राजगढ़ के बराइला बीजट मंदिर से देवता का सिंहासन छड़ी छड़ उड़ाने वाला नेपाली। तो राजगढ़ की दहन पंचायत के बराइला गाँव के बीजट महाराज मंदिर में मंगलवार रात नेपाली मूल के व्यक्ति द्वारा चांदी के सामान पर हाथ साफ करने का मामला सामने आया है। अगली न्यूज़ आपके सामने, जब तक राहत नहीं चलती रहेगी टूल डाउन स्ट्राइक, मांगे मनवाने पर अड़े पीस मील कर्मचारी। चंबा से न्यूज़ है कि परिवहन निगम चंबा डिपो के पीस मील कर्मचारियों द्वारा सरकार व प्रबंधन की अनदेखी से खफा होकर आरंभ की गई टूल डाउन स्ट्राइक आज तीसरे दिन में प्रवेश कर गई है। परिवहन निगम डिपो कार्यशाला के बाहर पीस मील कर्मचारियों ने सरकार के खिलाफ धरने पर बैठकर शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन भी किया। अगली न्यूज़ आपके सामने, बलहा में ग्रामीणों को बहला फुसलाकर किया जा रहा धर्म परिवर्तन, उपायुक्त के पास पहुँचा मामला। तो मंडी जिला के बलहा विधानसभा के अंतर्गत आने वाले छातड़ू, कठियाल व कुम्मी गाँव में लोगों को बहला फुसलाकर धर्म परिवर्तन किया जा रहा है। इसको लेकर छातड़ू गाँव के मनोज कुमार ने विश्व हिंदू परिषद के बैनर तले एक मांग पत्र उपायुक्त मंडी अरिंदम चौधरी को सौंपा।
अगली न्यूज़ आपके सामने, हिमाचल में अब दौड़ेंगे इलेक्ट्रिक वाहन, प्रदूषण होगा कम। तो हिमाचल में अब इलेक्ट्रिक बसों के साथ अन्य इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिक वाहन भी दौड़ेंगे। प्रदेश में बढ़ते प्रदूषण को कम करने और लोगों को सुविधाएँ देने के लिए कैबिनेट में ई व्हीकल पॉलिसी को मंजूरी मिल गई है। अगली न्यूज़ आपके सामने, भाजपा सरकार को चुनाव हराने, हारने के बाद आई अकल कुलदीप राठौर। तो हिमाचल प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष कुलदीप सिंह राठौर ने हमीरपुर दौरे के दौरान हाल ही में मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा की गई घोषणाओं पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि चुनाव हारने के बाद प्रदेश भाजपा सरकार को अकल आई है। अगली न्यूज़ आपके सामने, सलूणी कॉलेज में सांकेतिक भूख हड़ताल पर बैठे एबीवीपी कार्यकर्ता। तो चंबा से न्यूज़ है कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई सलूणी ने कॉलेज परिसर में भूख हड़ताल शुरू कर दी है। अगले 24 घंटों के लिए कार्यकर्ता भूख हड़ताल पर डटे रहेंगे। पूरे प्रदेश भर में जिला व प्रदेश स्तरीय मांगों को लेकर अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद इकाई का आंदोलन चला हुआ है। तो दोस्तों ये थी आज 1 दिसंबर 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम 5 बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।